नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है बिहार की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, लोकसभा चुनाव 2024 का आगाज हो चुका है। आज पहले चरण के तहत 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 102 सीटों पर मतदान हो रहा है। पहले चरण में बिहार की चार सीटों औरंगाबाद, गया, जमुई और नवादा पर वोटिंग की जा रही है। वोटिंग सुबह सात बजे से शुरू हुई और शाम छह बजे तक जारी रहेगी। हालांकि कुछ राज्यों में वोटिंग खत्म होने का वक्त अलग भी है। वहीं आपको बता दें, गया संसदीय क्षेत्र के गया कॉलेज मतदान केंद्र पर जिलाधिकारी डॉक्टर त्यागराजन और उनकी पत्नी ने मतदान किया। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, मुजफ्फरपुर में पुलिस एनकाउंटर में एक अपराधी को गोली लगी है। मिली जानकारी के मुताबिक लूट की घटना को अंजाम देकर बदमाश जम्मू कश्मीर फरार हो गया था। वहीं शुक्रवार की अहले सुबह मुजफ्फरपुर में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों के बीच एनकाउंटर हुआ। फकुली ओपी क्षेत्र में पुलिस कस्टडी से भाग रहे बदमाश के पैर में पुलिस ने गोली मार दी, जिसका पुलिस कस्टडी में मुजफ्फरपुर के एसकेएमसीएच में इलाज चल रहा है। घायल बदमाश की पहचान अनुपम झा के रूप में की गई है। बता दें कि वो एक शातिर लुटेरा है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, नवादा के एसपी कार्तिकेय के शर्मा ने बताया कि आज सुबह चार बजे मतदान केंद्र संख्या दो सौ चौंतीस गांव राजोबिघा प्राइमरी स्कूल से सूचना मिली है कि समस्तीपुर जिला बल के सिपाही पाँच सौ अट्ठावन उत्तम कुमार राउत का एसएलआर राइफल, जिसमें 20 राउंड गोली थी, वो नहीं मिल रहा। इस संबंध में केस दर्ज कर लिया गया है। बता दें कि मतदान केंद्र पर वोटिंग शूटी शांतिपूर्ण चल रही है। वहीं लापरवाही के लिए उक्त सिपाही को निलंबित कर दिया गया है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बिहार में गर्मी सर चढ़कर बोल रही है। बता दें कि तापमान 40 डिग्री के पार हो चुका है। इसको लेकर पटना जिला प्रशासन ने बड़ा फैसला लिया है। पटना जिला प्रशासन ने स्कूल की टाइमिंग में बदलाव को लेकर आदेश दिया है। पटना के मजिस्ट्रेट शीर्षक कपिल अशोक ने जिले के सभी निजी और सरकारी स्कूलों में दसवीं कक्षा तक के लिए शैक्षणिक गतिविधियों को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है। बता दें, पटना के डीएम का यह आदेश कल 20 अप्रैल से प्रभावी होगा और जो कि 30 अप्रैल तक प्रभावी रहेगा। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, नालंदा में शुक्रवार की सुबह तेज रफ्तार बस अनियंत्रित होकर बीच सड़क पर पलट गई। बस में एक भी यात्री सवार नहीं थे, इसलिए बड़ी घटना होने से बच गई। किसी प्रकार की कोई हताहत नहीं हुई। हादसे के बाद चालक और उपचालक फरार हो गए। इसके ट्रेवल्स नाम की बस बरबीघा की तरफ से बिहार शरीफ जा रही थी। यह हादसा अस्थावां थाना में हुआ, जिसके बाद मौके पर ग्रामीणों की भीड़ जुट गई। ग्रामीणों ने आशंका जताई है कि ड्राइवर को झपकी आ गई थी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।